हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ एक ऐसी टेक्निक के बारे में जो आप अपनी इमेजिनेशन में करेंगे। इमेजिनेशन में करने के बावजूद भी वो आपको रियल एक्सपीरियंस की तरह बेनिफिट देगी, क्योंकि आप जानते हैं हमारा सबकॉन्शियस माइंड इमेजिनेशन और रियलिटी को एक ही मानता है। अगर आप अपनी इमेजिनेशन का अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर पाते हैं, अपनी पांचों सेंसेस को अच्छी तरीके से यूज़ कर कर पूरा फील करते हुए, उसकी पिक्चर क्रिएट करते हुए, उसके साउंड्स को नोटिस करते हुए, वहाँ का टेम्परेचर, स्मेल, हर चीज़ को इस तरीके से छोटी छोटी डिटेल को नोटिस करते हुए आप कुछ भी इमेजिन करते हैं, सो सबकॉन्शियस माइंड को बिल्कुल ऐसा लगता है कि वो इवेंट अभी हो रहा है और आपकी इमेजिनेशन में ही करते करते आपको रियल बेनिफिट्स मिलने लग जाते हैं। सो, मैं आपको ये टेक्निक बताने वाली हूँ। ये टेक्निक आपको हेल्प करेगी अगर आपको अपने पास्ट से रिलेटेड कुछ भी ऐसी मेमोरीज़ को ख़त्म करना है, कुछ भी अंदर से ग्रजेस, शिकायतें आपके हैं, कुछ भी आपके नेगेटिव थॉट्स, किसी भी तरीके से जो भी ऐसा कुछ है जो नेगेटिव है, जो पेनफुल है, उसे आप आप अपने से डिटैच करना चाहते हैं, अलग करना चाहते हैं, दूर भेजना चाहते हैं। सो ये एक डिसएसोसिएशन टेक्निक है जिसमें कि आप अपने आप को डिसएसोसिएट कर रहे हैं, यानी कि किसी चीज़ से अलग कर रहे हैं। सो ये बहुत ही हेल्पफुल है। कैसे करना है इसे? ये इमेजिनेशन टेक्निक है तो डेफिनेटली आपको इमेजिन करना है। अब कुछ लोग क्या होते हैं, इमेजिनेशन में बहुत अच्छे होते हैं और अधिकतर लोग इमेजिनेशन का मतलब सिर्फ पिक्चर्स को मानते हैं कि पिक्चर हम देख पा रहे हैं कुछ। इमेजिनेशन का मतलब कोई भी सेंस का यूज़ कर कर अगर आप कुछ क्रिएट कर पाते हैं तो वो इमेजिनेशन होती है, केवल विजुअल्स नहीं होते हैं। सो, आप क्या करें, अपनी आंखें बंद कर कर ऐसे पिक्चराइज करने की कोशिश करें। कुछ लोग पिक्चर बहुत अच्छे से कर लेते हैं, नहीं तो आप फील कर सकते हैं, ऐसे मान सकते हैं। तो आप आंखें बंद कर कर ऐसे सोचें, मान लें या कल्पना करें, ऐसे फील करें कि आप एक नदी किनारे बैठे हुए हैं। आप नदी के किनारे बैठे हुए हैं। आसपास की फिर डिटेल को नोटिस करें कि वहाँ पर क्या है। जैसे जब आप वहाँ पर बैठे हुए हैं नदी किनारे फर्श पर, तो अपने वेट को वहाँ पर फर्श पर फील करें। आप अपने आप को देखें कि आपने कौन से कपड़े पहन रखे हैं, किस कलर के आपके कपड़े हैं। आप देखिए वहाँ पर जो हवा है वो कैसी चल रही है, ठंडी ठंडी चल रही है, नॉर्मल है, गर्म हवा है, दिन का कौन सा वक्त है, सुबह है, दोपहर है, है ना, शाम है, रात है, कैसे। और आप वहाँ पर देखिए वहाँ का नॉर्मल टेम्परेचर कैसा होगा, तो देखें उसे, फील करें उसे।
आसपास उस नदी किनारे कुछ पेड़ हैं, आपकी इमेजिनेशन में कैसे पेड़ हैं वो, कौन से पेड़ हैं वो, क्या वहाँ पर कुछ बर्ड्स की भी आवाज़ आ रही है, वहाँ पर और कोई एनवायरनमेंट की नॉइज़ है क्या, कोई व्हीकल की, कोई और पर्सन के चलने की, किसी के बोलने की, या पानी की आवाज़। आपको वो जो नदी दिख रही है उसका पानी का कलर क्या है, वो कितनी साफ़ है, पानी की जो आवाज़ है वहाँ पर उसमें कुछ पानी के अंदर जैसे होती है ना फिश होती हैं, कुछ और होता है, क्या कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, क्या कुछ ऐसी आवाज़ सुनाई दे रही है, मतलब इतनी डिटेल्स। ये सब डिटेल क्यों नोटिस करनी है? क्योंकि जितना आप डिटेल में मतलब इलेबोरेट करोगे, पूरा डिस्क्राइब करोगे, उतना आपका सबकॉन्शियस माइंड डेप्थ में इसको फील करने में, चेंज करने में आपको हेल्प करेगा। क्योंकि बहुत ज़्यादा डिटेलिंग से आपके सबकॉन्शियस माइंड को यकीन आ जाता है कि आप अभी इस वक्त उस जगह पर हैं। तो इतनी डिटेलिंग आपको नोटिस करनी है। अभी मैंने एग्जांपल दिया, इससे भी ज़्यादा डेप्थ में जाकर आप वो कर सकते हैं। तो आप वहाँ पर जब पूरा का पूरा इस तरीके से एक सीन को इस तरीके से इमेजिन कर लें, तो वहाँ पर आप देखें कि आप वहाँ पर बैठे हैं, बिल्कुल पीसफुल हैं, आपकी साँसें एकदम लंबी गहरी चल रही हैं, आप फील कर रहे हैं अपनी सांसों को, बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सेशन आपको फील हो रहा है और आज आप पूरा रेडी हैं अपने उन पेनफुल मेमोरीज़ को या नेगेटिविटी को रिलीज़ करने के लिए। आप अपने अंदर से वो सब कुछ जो डिस्कम्फर्ट दे रहा है उसे रिलीज़ करने के लिए आप वहाँ पर तैयार हैं। तो अपने इंटरनल डायलॉग को सुने अपने कानों में कि मैं तैयार हूँ उस सबको रिलीज़ करने के लिए। आप अपने अंदर की रेडीनेस को फील करें कि यस, आपकी बॉडी भी सिग्नल दे रही है कि आप रेडी हैं उसे रिलीज़ करने के लिए। सो ये सब चीज़ें डिटेलिंग नोटिस करते हुए आप देखिए कि आप एक ऑब्जर्वर की तरह वहाँ पर नदी को देख रहे हैं और सडनली नदी को देखते देखते आपको रियलाइज़ हो रहा है कि नदी से सीखने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि नदी का पानी ठंडा होता है, यानी कि शीतलता, काम रहना, नो मैटर उसमें कुछ भी, कोई भी डंप कर दे कुछ भी, तो तब भी क्या है उसका फ्लो बना रहता है। जो भी कुछ किसी ने डंप किया है वो फ्लो के साथ आगे बहता रहता है और नदी अपने आप ही अपने आप को क्लीन करती रहती है, अटकती नहीं है वो, किसी वजह से रुकती नहीं अगर कुछ ने उसमें डंप कर दिया तो नहीं, उसका टेम्परेचर पे, पानी के टेम्परेचर पे कोई कूड़ा करकट डालने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी कि वो काम है, उसका पानी ठंडा है तो ठंडा ही रहता है। इसी तरीके से उसका फ्लो भी मेंटेन रहता है। तो आप सीख रहे हैं, लर्निंग ले रहे हैं, आपके दिमाग में आइडियाज़ जा रहे हैं, ओ वाओ कोई कुछ डंप भी कर रहा है तो मुझे अपना कूल कामनेस मेंटेन रखनी है, फ्लो मेंटेन रखना है, स्टक नहीं होना है, पानी रुक नहीं जाता, स्टक नहीं होना है, मुझे चलते चले जाना है, चलते चले जाना है। और सडनली आपके अंदर विजडम बढ़ रहा है, इंटेलेक्ट आपका बढ़ रहा है कि वाओ क्या अमेजिंग बात है, मैंने आज एक बहुत अच्छी बात सीखी है।
फिर पानी की क्वालिटीज़ क्या होती है, नदी में पानी होता है ना, तो पानी की क्वालिटी क्या होती है कि आप उसे जिस भी बर्तन में डाल दो उसी का शेप ले लेता है, किसी के साथ भी मिक्स कर दो वैसे ही जाता है। वाओ, क्या फ्लेक्सिबिलिटी है कि कोई भी पॉट में डालोगे आप उसका शेप ले लेगा, किसी के साथ भी मिक्स करोगे वाओ वैसा ही रंग ले लेगा। यानी कि फ्लेक्सिबल होना चाहिए। अलग-अलग तरीके के लोग मिलेंगे ज़िंदगी में, सब एक जैसे नहीं होंगे, हमारे जैसे नहीं होंगे, तो यानी कि फ्लेक्सिबल होना है। जिसके साथ बैठो उसके जैसा सा आप उसे मिरर करने लगो। क्या बढ़िया तरीके से लोगों से बॉन्डिंग होगी, क्या कमाल की फ्लेक्सिबिलिटी सीखी है, है ना। इस तरीके से मतलब आप जो उस नदी के जो पानी के गुण हैं उसे आप अपने अंदर अडॉप्ट कर रहे हैं, सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं कि क्या बढ़िया बात है, कितना अच्छा है। तो वो चीज़ें आपने कि कोई कुछ भी डंप करे, कूल मेंटेन करे, कुछ भी हो जाए, फ्लो मेंटेन रहेगा आपका। कहीं भी किसी के साथ भी हो, कैसे भी हो, एकदम से ऐसे शेप ले लेंगे हम। साथ ही साथ हमारे अंदर और भी बहुत सारे जीव पल सकते हैं, यानी कि हम ऐसे हो सकते हैं कि अपने साथ साथ औरों का भला भी कर सकते हैं, है ना। पानी के अंदर ना रहती है ना फिशेस रहती हैं और भी ऐसे छोटे मोटे जीव जंतु रहते हैं, कैसे, तो यानी कि हम अपने साथ साथ और भी लोगों को पालने वाले बन सकते हैं। हमारे जीवन से दूसरे लोगों का जीवन भी पल सकता है। सो वो आप अपने अंदर क्वालिटीज़ ले रहे हैं कि हाँ मुझे ऐसा बनना है। आप वहाँ से सीख रहे हैं कि कोई और भी आए, यूज़ कर कर भी आपको चला जाए, लेकिन आपके उस पर कोई गहराई पर, आपके अंदर के लेवल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आप ये भी सीख रहे हैं कि क्योंकि आते हैं ना लोग नदी से पानी से अपनी प्यास भी बुझा लेते हैं और भी यूज़ के लिए थोड़ा निकाल लेते हैं, लेकिन फिर भी नदी अपना कूल काम मेंटेन रखती है, वो कभी शिकायत नहीं करती। तो आप अपने अंदर वो क्वालिटीज़ भी ले रहे हैं। तो इस तरीके से आपने तमाम क्वालिटीज़ आपने अंदर ली और सडनली वो रियलाइजेशन, वो आपका विजडम बढ़ रहा है, एक तरीके से आपका एनलाइटमेंट हो रहा है कि वाओ है। और ये सब रियलाइज़ करने के बाद कि फ्लो में ही रहना है, कुछ भी हो जाए, कोई कुछ डंप कर दे, कुछ भी, मेरे को अपना फ्लो मेंटेन रखना है, अपना कूल मेंटेन रखना है। अब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो गए हैं कि यस, जो भी मेरे पास्ट में मैंने अभी तक कलेक्ट कर रखा था और स्टक हो गई थी, उसके मुझे रिलीज़ करना है, उसको मुझे। और आप आप इजीली नेचुरली ऐसे इमेजिन करें, ऐसे विजुअलाइज करें कि आपके अंदर की वो जो सारी प्रॉब्लम्स आपने हेड पर टोकरा सा रख रखा था ना, अपने सीने पर वो जो बोझ सा रख रखा था, तो वो आप जो है ना उतार कर बाहर ऐसे अपनी इमेजिनेशन में एक्शन लेते हुए देखिए कि वो बाहर बोझ आपने सामने रख दिया है। अपने सीने पे पड़े हुए पत्थर जो आपने रख रखे थे वो उतार के आपने सब बाहर रख दिया और आपका हेड एकदम लाइट हो गया है। फील करें उस लाइटनेस को, आप कितना काम फील कर रहे हैं, जैसे सीने पे से किसी ने बोझ उतार दिया है। जो भी फीलिंग आप फील करना चाहते हैं, कामनेस, रिलैक्सेशन, कंफर्ट, जो भी positivity, जो भी आपका है, अपना अपने कीवर्ड्स यूज़ कीजिएगा। सो वो सब यूज़ करें, आप फील करें कितना लाइट, ओ माय गॉड, कितना अच्छा फील हो रहा है। वो स्माइल करनी है, वो फील करते हुए आपने वो सब कुछ बोझ उतार दिया है और आज आप अपने आप से वो हमेशा के लिए दूर कर रहे हैं। और नदी का गुण क्या है कि उसमें जो भी कुछ डाला जाएगा वो उसे बहा कर पार कर देगी, दूर कर देगी और अपना कूल भी मेंटेन रखेगी। तो आप वहीं पर उसकी शरण ले रहे हैं कि आपने उठाया अपना वो जो बोझ का टोकरा था और आपने नदी में उसे रख दिया और इस तरीके से फ्लो कर दिया कि जाओ फ्लो। और नदी का अपना नेचुरल फ्लो है और आप देख रहे हैं, इमेजिन कर रहे हैं कि आप वो दूर जा रहा है, दूर दूर जा रहा है। जैसे जैसे वो दूर जा रहा है वैसे वैसे आप बहुत रिलैक्स हो रहे हैं और भी ज़्यादा कामनेस बढ़ती जा रही है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जा रहा है, आपके अंदर positivity बढ़ती जा रही है, लाइफ के प्रति एक अट्रैक्शन, चार्म बढ़ता जा रहा है और आपकी नज़रों से वो सारा आपका बोझ पास्ट का सब दूर जा रहा है। जैसे जैसे दूर जा रहा है वैसे वैसे आपके अंदर और ज़्यादा कामनेस, रिलैक्सेशन, कंफर्ट बढ़ता जा रहा है। बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं, बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं। और ये सब चीज़ें आपके अंदर से निकल कर आप नदी में बहती हुई दूर चली गई, आपकी नज़रों से ओझल हो गई हैं, अब आपको दिखाई देनी बंद हो गई हैं, उसकी फीलिंग्स बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं क्योंकि सब फीलिंग्स बिल्कुल रिप्लेस हो चुकी हैं आपके अंदर। बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं, आपके अंदर के इंटरनल डायलॉग्स हैं, वाओ अमेजिंग, कितना अच्छा महसूस हो रहा है, नाउ I am light. और जो आपने नदी से वो गुण सीखे हैं वो अब आपके अंदर हैं, वो आपको एक कॉन्फिडेंस दे रहे हैं। फील करें वो कॉन्फिडेंस कहाँ पर फील हो रहा है, वो आपको कॉन्फिडेंस दे रहे हैं कि यस, जीवन जीने का सलीका मैंने सीख लिया है आज के बाद, क्योंकि लोग तो होंगे जो कुछ डंप करेंगे, लेकिन मुझे अपनी कूल मेंटेन रखनी है, कामनेस मेंटेन रखनी है और फ्लो में बहते जाना है। स्टक होने के बजाय फ्लो में रहना है, मुझे अपना फ्लेक्सिबिलिटी रखनी है, मुझे मुझे ऐसा बनना है कि मेरे साथ साथ और भी लोग पल सकें। ये सब चीज़ें, क्वालिटीज़ जो आज मैंने अडॉप्ट की हैं, मुझे वो मेंटेन रखनी है। आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ रहा है, आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील कर रहे हैं, आपके अंदर की सारी फीलिंग्स हेड टू टो चेंज हो चुकी हैं, आपके अंदर के इंटरनल डायलॉग्स पॉजिटिव हो चुके हैं, आप मोटिवेटेड फील कर रहे हैं, आपके चेहरे पर वो स्माइल आप फील कर रहे हैं, बॉडी में वो एनर्जी फील कर रहे हैं। और आप एज ए ग्रैटिट्यूड आप जाएँ और देखिए अपनी इमेजिनेशन में कि आप बिल्कुल नदी के पास जा रहे हैं और अपने हाथों में इस तरीके से पानी भर रहे हैं और पानी को भरकर इस तरीके से ग्रैटिट्यूड के साथ थैंक यू, मुझे इतनी अच्छी लाइफ स्किल सिखाने के लिए thank you, thank you so much, thank you, thank you करते हुए और आप उस पानी को फिर से नदी को ही अर्पण कर रहे हैं।
ग्रैटिट्यूड की फीलिंग के साथ। और आप बहुत ही ग्रेटफुल हैं कि आज आपको ये सब चीज़ें सीखने के लिए मिली और आप अंदर से एम्पावर हो गए हैं। और उस ग्रैटिट्यूड की फीलिंग के साथ वो सारी लर्निंग लेते हुए अपनी इमेजिनेशन में ऐसे आप देखें, ऐसा फील करें, ऐसा मानें कि आप उस नदी से अपनी सारी प्रॉब्लम्स को बहाकर ट्रांसफॉर्म होकर वापस जो है ना क्या कहते हैं आ गए हैं और वापस अपनी नॉर्मल लाइफ में आ गए हैं। फिर अपनी नॉर्मल लाइफ में अपने आप को इमेजिन करें, वहाँ पे फील करें अपनी प्रेजेंस को, साउंड्स को, सारी डिटेल्स को नोटिस करें और नोटिस करें कि अब आपका फ्लो मेंटेन है, आपकी कूल कामनेस मेंटेन रहती है, आपके अंदर कमाल की फ्लेक्सिबिलिटी है, आप एक बहुत ही बेहतरीन इंसान बन गए जो अपने साथ साथ दूसरों को भला भी कर सकता है। वो सब जो आपने सीखा था इमेजिनेशन में अप्लाई करता हुआ देखें उसे, और चार पाँच मिनट दस मिनट जब तक भी आप इसे इमेजिन करें उसे पूरा फील करते हुए रियलिटी के साथ, क्योंकि तभी आपका सबकॉन्शियस माइंड वो सब कुछ आपके अंदर सेट करेगा। तो वो सब चीज़ों को समझते हुए इस तरीके से आप फील करते हुए ये सब चीज़ें जब करेंगे तो आप देखेंगे कि ईजिली और नेचुरली आप एक ट्रांसफॉर्मेशन के साथ एक नए पर्सन की तरह अपनी लाइफ को मस्ती से एंजॉय करेंगे। ये बहुत ही कमाल की पावरफुल टेक्निक है, इसे इस्तेमाल कीजिए और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए, सबका भला कीजिए। ये नहीं है कि सेल्फिश नहीं बनना हमें कि हमारा हमारा भला हो जाए और दूसरे लोगों का जो होगा देखा जाएगा। नहीं, आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपको दूसरे लोगों का भी भला करना है, क्योंकि आप जानते ही हैं ना, मुझे आपकी मदद की बहुत सख्त ज़रूरत है। इस दुनिया में आज बहुत लोग परेशान हैं। आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बना सकता है, उसे ट्रांसफॉर्म कर सकता है। तो ये एक्ट ऑफ काइंडनेस अभी करें, ज़रूर करें। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना खास ख्याल रखिएगा।